नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ एसपी शर्मा। आप देख रहे हैं green garden channel. Green garden channel में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा छोटे छोटे Rose flower plant की अभी Repotting की टाइम आ चुके हैं। ये फ्लावर प्लांट की अपडेट मैंने जनवरी मंथ से आप लोगों के साथ शुरू किया था और अभी फरवरी की लास्ट चल रहा है। अभी ये फ्लावर प्लांट की Repotting करने का सही समय है। फ्लावर प्लांट की हेल्थ देखिए, बहुत ही अच्छे हेल्थ है। लास्ट टाइम मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया था Dis budding. ये देखिए, ये फ्लावर प्लांट की मैंने Dis budding किया था। Dis budding करने के बाद देखिए जो ब्रांचेस आया है, मल्टीपल ब्रांचेस आए हैं, बहुत सारे ब्रांचेस आए हैं। और ये फ्लावर प्लांट से अभी हमको फ्लावर बिल्कुल भी नहीं लेना है। Dis budding अभी भी हमको कर देना है। जैसे ही यहाँ पर बड्स अपीयर हो जाएंगे, इसके बाद हम इसको फिर से तोड़ देंगे। कोई भी बड्स नहीं रखना। पूरे समर, समर के बाद जो रेनी सीजन आएंगे, पूरे रेनी सीजन में ये फ्लावर प्लांट को हम बढ़ा लेंगे, इतनी बुशी बना लेंगे, एक साल बाद जाके इससे हम फ्लावर लेंगे विंटर सीजन में, और हमारी फ्लावर प्लांट में बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। और भी फ्लावर प्लांट दिखाता हूँ। ये देखिए, ये फ्लावर प्लांट का ग्रोथ इससे पहले रोका हुआ था, इसका ग्रोथ कम था। लास्ट वीडियो में मैंने दिखाया था। इसमें भी अभी बड्स आना स्टार्ट हो चुके हैं और ये बड्स हमको तोड़ देना है। ये बड्स बिल्कुल भी नहीं रखना है। ये देखिए साइड में एक, इसमें भी बड्स अपीयर हो चुके हैं, इसको भी हमको तोड़ देना है। आपकी फ्लावर प्लांट में बड्स ऐसे अपीयर हो जाए, इसके बाद आप तोड़िए, नो प्रॉब्लम। इससे छोटे में आपको तोड़ने की ज़रूरत नहीं है। ये बड्स हमको नहीं रखना है। ये देखिए फ्लावर ओपन होने वाला है, लेकिन हमको नहीं रखना है। जितने भी बड्स होंगे पूरे बड्स हम तोड़ देंगे। ऐसे करके आपको Dis budding अभी करना है। आज हम Repotting करेंगे, केयर के बारे में बात नहीं करेंगे। आपने छोटे छोटे फ्लावर प्लांट मान लीजिए दिसंबर की पंद्रह तारीख के बाद आपने लगाए हैं, ऑलमोस्ट दो महीना हो चुके हैं, तो वो फ्लावर प्लांट की अभी Repotting करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अभी आप अगर Repotting नहीं करोगे, आगे चल के आप हाई टेम्परेचर के कारण Repotting नहीं कर पाओगे। तो इसलिए अभी आपको Repotting करना है और इसके बाद फिर जुलाई मंथ में हम Repotting करेंगे। कुछ समय ये फ्लावर प्लांट की Repotting अभी हम नहीं करेंगे। और एक फ्लावर प्लांट मैं दिखाऊंगा आप लोगों को। मैंने कटिंग से ग्रो किया था एक Rose flower plant. ये देखिए, बहुत लंबा हो चुके हैं। आप लोगों को मैंने कटिंग भी शेयर किया था इसका, और इसके बाद इसका जो सॉइल मीडिया मैंने शेयर किया था वो सॉइल में लगने के बाद ये फ्लावर प्लांट की हाइट काफ़ी लंबा हो चुके हैं और हेल्थ काफ़ी अच्छा है। इन केस अगर आप लोगों ने भी कटिंग से ग्रो किया है तो आपकी फ्लावर प्लांट के रिजल्ट भी अच्छा होगा। मेरा ये जो पॉट साइज़ है, ये पॉट साइज़ एक चार इंच का पॉट साइज़ है। मैंने कुछ चार इंच और कुछ सिक्स इंच पॉट में लगाया था। ये चार इंच का है। ये देखिए, ये भी चार इंच का है। ये तीनों ही चार इंच के हैं। ये एक सिक्स इंच पॉट है। ऐसे करके छः से लेके चार इंच की पॉट में हमने लगा दिए थे, क्योंकि मेरे पास सिक्स इंच की पॉट नहीं था तो मैंने चार इंच की पॉट में लगाया था। आपने अगर सिक्स इंच पॉट में भी लगाया है तो भी आपको अभी Repotting करना चाहिए। देखिए, Repotting करने के लिए एक दिन पहले से पानी थोड़ा सा हमको कम कर देना है। ये देखिए, ये मीडिया हल्का सा ड्राई दिख रहा है, यानी कि हमने इसमें पानी कम कर दिए थे एक दिन पहले से, ताकि पॉट से ये फ्लावर प्लांट बहुत ही आसानी से निकल कर बाहर आ जाए। अभी सबसे पहले हमको फ्लावर प्लांट को निकालना है। ये जो प्लांट है, ये प्लांट सबसे पहले हमको निकालना है। निकलने के लिए ऐसे आप दो उंगली रखेंगे, इससे पहले भी एक आध वीडियो में मैंने दिखाया है, और ऐसे करके प्लांट पलटा के किसी के ऊपर ठोकर मार देंगे तो आपकी फ्लावर प्लांट आपके हाथ पे आ जाएंगे। चलिए मैं निकाल लेता हूँ। आप लोगों को भली भांति पता है कैसे आप फ्लावर प्लांट को निकालेंगे। इसके बाद हमको एक पॉट लेना है। पॉट का साइज़ क्या होना चाहिए, चार या सिक्स इंच पॉट से आपको आठ इंच की पॉट में शिफ्ट करना है। तो मैंने प्लास्टिक की पॉट ही लिया है क्योंकि मेरे पास मिट्टी की पॉट नहीं है और सीमेंट की पॉट भी नहीं है। आठ इंच की पुराना पॉट है मेरे पास, देखिए, जिसकी ड्रेनेज होल मैंने सिंडर से कवर कर दिया है। आप भी ड्रेनेज होल को कवर कर लीजिए, अच्छा से ड्रेनेज होल कवर कर लेंगे। आपके पास सिंडर नहीं है तो ईंट के टुकड़ा डालिए, कुछ भी डालिए, मिट्टी के गमले के टूटा हुआ टुकड़ा है वो डालिए, स्टोन चिप है वो डालिए। इसके बाद हम सॉइल तैयार करेंगे। पहले हमको ये फ्लावर प्लांट को निकाल लेना है। हमने दो फ्लावर प्लांट निकाल लिए हैं, देखिए बहुत ही आसानी से निकल चुके हैं। और ये फ्लावर प्लांट जो है मेरा यूनिक सॉइल मीडिया में लगा हुआ है, देखिए। और फ्लावर प्लांट के रूट्स आप लोग देख पा रहे हैं, बहुत ही अच्छा ज़बरदस्त रूट्स है, इतनी छोटे हैं, सिक्स इंच की पॉट में है। और ऊपर देखिए इसका जो हेल्थ है, बहुत ही अच्छा है। अभी हम आठ इंच की पॉट में लगा देंगे। आप जिस टाइम फ्लावर प्लांट को पॉट से निकालेंगे आपको डरने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। मैंने जैसे बताया वैसे ही आप निकालें, आसानी से निकल जाएगा। दोस्तों हमने सॉइल रेडी कर लिए हैं, लेकिन कुछ और भी ऐड करेंगे। अभी समर सीजन है, समर सीजन के टाइम आप अगर सॉइल तैयार करेंगे तो आपको एक पार्ट कंपोस्ट, एक पार्ट सैंड, एक पार्ट सॉइल लेना है। थ्री इक्वल पार्ट में हमने ले लिए हैं। इसके बाद देखिए इक्वल पार्ट हमने क्या लिया है, ये जो बाउल देख रहा है, ये बाउल, ये बाउल से इक्वल पार्ट लिए हैं। ध्यान रखिएगा इसमें टेन बाउल है, टोटली टेन बाउल है। और ये जो देख पा रहा है इसके साथ एक बाउल हमने लिए हैं Bone meal, Horn meal, neem Khali को मिला के, Bone meal, Horn meal मिला के और neem Khali मिला के एक बाउल लिए हैं। और इसमें दो चम्मच हमने S S P single super phosphate लिए हैं, सिर्फ दो चम्मच, इससे ज़्यादा नहीं है। और इसके बाद ये देखिए ये Bone meal है, Horn meal है और neem Khali है। और दो चम्मच आप एक पॉट में एक चम्मच S S P single super phosphate add करेंगे, उसी हिसाब से आपको सिंगल सुपर फॉस्फेट मिलाना है। तो अभी हम इसको अच्छा से मिक्स कर लेंगे। सॉइल अच्छा से मिक्स हो चुके हैं। आपको ध्यान रखना, आप कोई भी एक कंटेनर लेंगे, कंटेनर से आप नाप लेंगे। पहले सॉइल रेडी कर लेंगे। हंड्रेड परसेंट सॉइल होने के बाद एक कंटेनर, जो कंटेनर से आप सॉइल तैयार करेंगे उसी कंटेनर की एक कंटेनर neem Khali, bone meal, horn meal. मान लीजिए neem Khali थोड़ा सा कम लेंगे, bone meal, horn meal equal part में ले लेना। और एक एक चम्मच एक पॉट में आए उसी हिसाब से आपको Ssp ले लेना है, सिंगल सुपर फॉस्फेट ले लेना है। अब ये पॉट में कुछ सॉइल हम डाल देंगे। देखिए कुछ सॉइल हमने डाल दिए और हल्का हाथों से प्रेस कर दिए हैं। इसके बाद एक फ्लावर प्लांट को हमको बैठालना है, ठीक बीचों बीच बैठा लेंगे। ये देखिए फ्लावर प्लांट हम ऐसे भी पकड़ लेंगे तब भी नो प्रॉब्लम, क्योंकि रूट्स बहुत ज़्यादा हो चुके हैं, इसमें रूट बाउंड हो चुके हैं। अभी कोई भी रूट को हम डिस्टर्ब नहीं करेंगे, बिना डिस्टर्ब करते हुए ये फ्लावर प्लांट को अभी Repot कर देंगे। ये देखिए पॉट के ठीक बीचों बीच हमने बैठा दिए हैं। ऐसे करके आपको भी पॉट के ठीक बीचों बीच बैठा लेना है। इसके बाद हम सॉइल से फिल कर देंगे। दो प्लांट मैं आप लोगों को Repot करके दिखाता हूँ। ये देखिए पॉट के ठीक बीचों बीच बैठ चुके हैं प्लांट। सेकेंड प्लांट भी पॉट के ठीक बीचों बीच बैठ चुके हैं। अब धीरे धीरे करके हम सॉइल डाल देंगे।
फाइनली हमारे फ्लावर प्लांट लग चुके हैं, देखिए बहुत ही अच्छा से लग चुके हैं। अभी कोई एक टूल्स या लकड़ी ले लेंगे, उसकी हेल्प से आपको सॉइल के चारों साइड में ऐसा कुछ प्रेस कर देना है ताकि पूरे सॉइल चारों साइड में सेट हो जाए बहुत ही अच्छा से, कोई भी बड़े एयर बकेट ना रहे। और अभी आपको fungicide की वाटर इसमें देने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। ये फ्लावर प्लांट Repotting करने के बाद अभी आपको 10 दिन तक कोई भी फर्टिलाइज़र देने की ज़रूरत नहीं है। और आगे ठीक एक तारीख को आप लोगों को मैं वीडियो देंगे, केयर की जो वीडियो होगा वो वीडियो मैं आप लोगों को शेयर करता रहूँगा। हर मंथ वीडियो आएंगे। फ्लावर प्लांट लग चुके हैं, अब इसमें वाटरिंग करना है। फर्स्ट टाइम आपको अच्छा से वाटरिंग कर देना है। पॉट की ड्रेनेज होल से निकल के बाहर आ जाए तब तक आपको वाटरिंग करते रहना है। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आया है, और अगर पसंद आता है तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब जरूर कर देना, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर देना। दोस्तों आज यही तक है। Thanks for watching.